Team Aarohan वापिस आ गई है United Nation series की आखिरी और तीसरी एपिसोड को लेकर के आपके सामने। आज के इस एपिसोड में हम कवर करेंगे 22 मोस्ट इंपॉर्टेंट questions. इन 22 questions के साथ आपके पास total number of question United Nations के ऊपर हो जाएंगे 52, जो कवर करेंगे सब कुछ United Nations के बारे में। इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं पढ़ना है, बस देखिए हमारे ये तीन वीडियोस। अच्छा, आज एक सवाल भी है आपके लिए, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि United Nations day 2018 का थीम क्या था? इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सबका आरोहन में। हमेशा की तरह बिना कोई समय गंवाए हम सीधे शुरू करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर 31 से। क्वेश्चन नंबर 31 क्यों? क्योंकि बाकी के पिछले 30 क्वेश्चन की तरह 15 क्वेश्चन शुरुआत के क्वेश्चन नंबर 1 टू 15 पार्ट 1 में और क्वेश्चन नंबर 16 टू 30 कहां पर है? पार्ट 2 में। अगर आपने नहीं देखा प्लीज देखिए। अभी हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 क्या है? संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य देश का कार्यकाल होता है। कितने साल का होता है? ऑप्शंस है 1 साल, 2 साल, 3 साल और 4 साल। आंसर क्या है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, 2 साल। क्या होता है? अस्थायी सदस्य देश का कार्यकाल होता है 2 इयर्स का। ठीक है, moving on to our question number 32। Question number 32 क्या बोलता है? संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा का नियमित सत्र होता है। महासभा का जो सत्र होता है, रेगुलर सेशन जो होता है, वो कब कब होता है ये पूछ रहा है। ऑप्शंस देखते हैं, साल में एक बार, हर साल दो बार, 2 साल में एक बार या फिर 5 साल में एक बार। इसका आंसर है आंसर ए, हर साल एक बार। हर साल, हर एक साल में, हर एक साल में इसका सेशन होता है। संयुक्त राष्ट्र के महासभा का नियमित सेशन होता है हर साल में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 33, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शंस है हमारे पास लंदन, जिनीवा, हेग और रोम। इसका आंसर है option number C, that is Hague. Hague कहाँ पर है? हेग है नीदरलैंड्स में। नीदरलैंड्स में है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जिसको बोलते हैं, उसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? हेडक्वार्टर्स कहाँ है? हेडक्वार्टर्स है हेग में। अगला क्वेश्चन नंबर 34, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल होता है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो जजेस होते हैं, उनका न्यायाधीश होते हैं, उनका कार्यकाल कितने साल का होता है ये पूछ रहा है। ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस है 1 साल, 3 साल, 5 साल या फिर 9 साल। तो इसका आंसर है हमारे पास option number D. Option number D मतलब 9 इयर्स। 9 इयर्स का जो इंटरनेशनल कोर्ट होता है उसमें जो न्यायाधीश होते हैं उनका कार्यकाल होता है कितना? नाइन इयर्स का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, वर्तमान में आर्थिक और सामाजिक परिषद की सदस्य संख्या है कितनी है? ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास दस, पंद्रह, तीस या फिर फिफ्टी फोर। तो आंसर है हमारे पास option number D, that is fifty four, fifty four. ठीक है, वर्तमान में आर्थिक और सामाजिक परिषद की सदस्य संख्या कितनी है? दैट इज फिफ्टी फोर, चौवन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या है। फिर से पूछ रहा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं, उनकी संख्या कितनी है। ऑप्शंस दिए हुए हैं हमारे पास, option A ten, option B twelve, option C fifteen and option D twenty. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है option C. Option C meaning fifteen number of जजेस, पंद्रह न्यायाधीश हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में। ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, संयुक्त राष्ट्र महासभा का प्रथम भारतीय अध्यक्ष। क्या पूछ रहा है? संयुक्त राष्ट्र का जो महासभा होता है उसका पहला भारतीय अध्यक्ष, इंडियन जो प्रेसिडेंट था, पहला भारतीय अध्यक्ष जो बना किसका? संयुक्त राष्ट्र महासभा का, वो कौन है? ऑप्शंस क्या क्या है हमारे पास? ऑप्शंस है राजेश्वर दयाल, नटराजन कृष्णन, कमलेश शर्मा और विजय लक्ष्मी पंडित। तो इसका आंसर क्या है? आपको पता है इसका आंसर? इसका आंसर है डी। कौन है? विजय लक्ष्मी पंडित। क्या थी ये? प्रथम भारतीय अध्यक्ष। किसकी अध्यक्ष? संयुक्त राष्ट्र महासभा की। अच्छा, विजय लक्ष्मी पंडित कौन है आप जानते हो क्या इनके बारे में? विजय लक्ष्मी पंडित एक बहुत ही फेमस पर्सन की सिस्टर थी, ये खुद भी बहुत फेमस है, मोस्ट ऑफ यू जान रहे होंगे इनको, ये कौन है बताइए आप मुझे कमेंट सेक्शन में विजय लक्ष्मी पंडित जी के बारे में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, महिला सशक्तिकरण के लिए संयुक्त राष्ट्र से जुड़ने वाली प्रथम भारतीय महिला गायक, सिंगर, इंडियन फीमेल सिंगर। महिला सशक्तिकरण के लिए सबसे पहली Indian female singer United Nation से जुड़ने वाली कौन है? ऑप्शन है हमारे पास लता मंगेशकर, अलका याग्निक, ऑप्शन सी कहता है सुनिधि चौहान एंड ऑप्शन डी बोलता है नीति मोहन। आंसर क्या है इसका? आंसर पता है? Answer, answer is D, option number D meaning Neeti Mohan. Neeti Mohan जो है वो पहली फीमेल सिंगर थी इंडिया से जो कि महिला सशक्तिकरण, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए यूनाइटेड नेशन से जुड़ी थी। ठीक है, कौन है Neeti Mohan? Indian female singer, first, first Indian female singer भाई, फर्स्ट फीमेल इंडियन सिंगर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, संयुक्त राष्ट्र विश्व टेलीविजन दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है ये पूछ रहा है। डेट है, ऑप्शन दिया हुआ है बीस नवंबर, बी इक्कीस नवंबर, सी बाईस नवंबर और डी तेईस नवंबर। आंसर क्या है इसका? आंसर है बी, ऑप्शन नंबर बी क्या है? इक्कीस नवंबर। इक्कीस नवंबर को क्या होता है? संयुक्त राष्ट्र का विश्व टेलीविजन दिवस मनाया जाता है। कब? इक्कीस नवंबर। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चालीसवां नंबर का क्वेश्चन हमारा, संयुक्त राष्ट्र जन सेवा दिवस मनाया जाता है। एक और दिवस, कौन सा दिवस? जन सेवा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास एक जून, ग्यारह जून, इक्कीस जून और तेईस जून। क्या है इसका answer? Option number D. Option number D मतलब ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को मनाया जाता है क्या? संयुक्त राष्ट्र का जन सेवा दिवस कब मनाया जाता है? Twenty third June. And question number forty one, question number forty one में बोल रहा है संयुक्त राष्ट्र के महासभा में प्रत्येक देश के कितने प्रतिनिधि हो सकते हैं? रिप्रेजेंटेटिव हर एक कंट्री से कितने हो सकते हैं, कहाँ पर? यूनाइटेड नेशंस के महासभा में। ठीक है, ऑप्शंस है अधिकतम दो, अधिकतम तीन, अधिकतम पांच या फिर अधिकतम सात। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? पूछ क्या रहा है हमसे, संयुक्त राष्ट्र के महासभा में प्रत्येक देश के कितने प्रतिनिधि हो सकते हैं, कितने हो सकते हैं? आंसर देखते हैं इसका। इसका आंसर है ऑप्शन सी, मतलब मैक्सिमम फाइव मेंबर्स, पांच लोग हो सकते हैं किसी भी एक देश से। किसमें? संयुक्त राष्ट्र के महासभा में पांच प्रतिनिधि, किसी भी देश से मैक्सिमम पांच प्रतिनिधि हो सकते हैं। ठीक है, फाइव नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेटिव हो सकते हैं संयुक्त राष्ट्र के महासभा में किसी भी एक कंट्री से। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रथम सत्र के अध्यक्ष, जो पहला सेशन हुआ था संयुक्त राष्ट्र महासभा का, उसके अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शंस हैं Paul Henri Spaak, B Charles Malik, option C Vijayalakshmi Pandit and option D Jinping. तो इसका आंसर है answer A Paul Henri Spaak. कौन सा? Answer A Paul Henri Spaak. ये क्या थे? ये थे संयुक्त राष्ट्र महासभा के फर्स्ट सेशन के अध्यक्ष। ठीक है, कौन थे? Paul Henri Spaak. Question number forty three, संयुक्त राष्ट्र महासभा के एकमात्र अध्यक्ष जिन्होंने कार्यकाल पूरा होने के पूर्व त्याग पत्र दिया, मतलब इनका ड्यूरेशन कंप्लीट नहीं हुआ था, उसके बाद भी, उसके पहले ही, ड्यूरेशन कंप्लीट होने के पहले ही इन्होंने संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया? ठीक है, options Trygve Lie, B U Thant, option D Franklin D Roosevelt and option D John Ellison. क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। कौन है? ट्रिग्वे ली। ट्रिग्वे ली वो थे जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा होने के पहले ही रेजिग्नेशन दे दिया था संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष पद से, है ना। Question number 44, question number 44, question number 44 क्या बोल रहा है? संयुक्त राष्ट्र महासभा अध्यक्ष जो अपने देश के राष्ट्रपति बने। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष जो अपने देश के राष्ट्रपति बने, कौन है वो? ऑप्शन देखते हैं, Kurt Waldheim, U Thant, Franklin D Roosevelt या फिर बोटरोस बोटरोस घाली। इन चारों में से कौन है वो जो संयुक्त राष्ट्र महासभा अध्यक्ष थे और बाद में अपने देश के राष्ट्रपति बने? तो हमारे पास है option number A. Option number A में बोल रहा है कर्ट वाल्डहेम, यही है वो जो कि पहले संयुक्त राष्ट्र महासभा के क्या थे, अध्यक्ष थे और बाद में अपने देश के राष्ट्रपति बने। ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं? ये आते हैं ऑस्ट्रिया से, एक यूरोपियन कंट्री है ऑस्ट्रिया, उसके नाइन्थ प्रेसिडेंट बने। कौन से नंबर के? नाइन्थ प्रेसिडेंट बने ये ऑस्ट्रिया के। इसके पहले ये क्या थे? संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45, संयुक्त राष्ट्र महासभा के एकमात्र अध्यक्ष जो दोबारा अध्यक्ष नहीं बने। ठीक है, समझ गए हो, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। ऑप्शंस देखते हैं, Franklin D Roosevelt, John Ellison, Boutros Boutros Ghali and option D बोलता है यू थॉन्ट। तो इसका आंसर है option number C, Boutros Boutros Ghali. ये जो थे ये दोबारा अध्यक्ष नहीं बने, किसके? संयुक्त राष्ट्र महासभा के। ये एक अकेले अध्यक्ष है जो दोबारा फिर से नियुक्त नहीं किए गए अध्यक्ष के रूप में, है ना। कौन? बोटरोस बोटरोस घाली। कौन थे ये? ये बिलोंग करते हैं इजिप्ट से और इजिप्ट के पॉलिटिशियन और डिप्लोमेट थे ये, और यही एकमात्र ऐसे हैं जो संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष एक ही बार बने, दोबारा इनको नियुक्त नहीं किया गया। आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 46 में। क्वेश्चन नंबर 46 बोलता है संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस सत्र में विजय लक्ष्मी पंडित प्रथम भारतीय अध्यक्ष बनी? ठीक है, ऑप्शंस है हमारे पास, ऑप्शन ए छठवां सत्र 1953, सातवां सत्र 1953, आठवां सत्र 1953 और नौवां सत्र 1953। ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन से सेशन में लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी पंडित जी पहली भारतीय अध्यक्ष बनी थी, किसकी? संयुक्त राष्ट्र महासभा की, है ना। ऑप्शंस क्या क्या है? ए, बी, सी और डी। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी मतलब आठवें सेशन में, आठवां सत्र कब का? 1953 का आठवां सेशन। इस सेशन में विजय लक्ष्मी पंडित जी को अध्यक्ष बनाया गया। किसका? संयुक्त राष्ट्र महासभा का। और ये कौन थी? ये थी प्रथम भारतीय अध्यक्ष किसकी? संयुक्त राष्ट्र महासभा की। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 47, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की प्रथम बैठक हुई। सिक्योरिटी काउंसिल, यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी काउंसिल सुरक्षा परिषद, इसकी पहली मीटिंग कब हुई? ऑप्शंस है हमारे पास 17 जनवरी 1946, कहाँ पे? लंदन में। 19 जनवरी 1946 कहाँ? जिनीवा। 19 जनवरी 1946 फिर से ऑप्शन लंदन एंड 17 जनवरी 1946 जिनीवा। तो इसका आंसर है option number A. Option number A मतलब 17 जनवरी 1946 लंदन। इस डेट पे, इस जगह पे संयुक्त राष्ट्र के सिक्योरिटी काउंसिल का, संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद का पहला मीटिंग हुआ था। कब हुआ था? 17 जनवरी 1946, कहाँ पे? लंदन में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 48, संयुक्त राष्ट्र महासभा का प्रथम आपातकालीन सत्र संपन्न हुआ। संयुक्त राष्ट्र के महासभा का पहला इमरजेंसी सेशन, पहला इमरजेंसी सेशन कब कंप्लीट हुआ, कब संपन्न हुआ? ऑप्शंस दिया हुआ है हमारे पास 6 नवंबर 1956, ऑप्शन बी बोलता है 8 नवंबर 1956, ऑप्शन सी बोलता है 6 दिसंबर 1956 एंड ऑप्शन डी बोलता है 8 दिसंबर 1956। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा option number A. Option number A मतलब 6 नवंबर 1956। 6 नवंबर 1956 को संयुक्त राष्ट्र महासभा का पहला इमरजेंसी सेशन कंप्लीट हुआ था। ठीक है, कब? 6 नवंबर 1956, 6 नवंबर 1956 को। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे। क्वेश्चन नंबर 49 बोलता है संयुक्त राष्ट्र, भारत संयुक्त राष्ट्र में शामिल कब हुआ? इंडिया जो है यूनाइटेड नेशंस में कब शामिल हुआ? ऑप्शन दिया हुआ है ऑप्शन ए 30 सितंबर 1945, 30 अक्टूबर 1945, ऑप्शन सी 25 सितंबर 1945 और 30 अक्टूबर 1945। क्या क्या ऑप्शन है? 30 सितंबर, 30 अक्टूबर, 25 सितंबर और 30 अक्टूबर, सब 1945 में। 1945 में क्या पूछ रहा है? इंडिया, भारत संयुक्त राष्ट्र में शामिल कब हुआ था, कौन सी डेट पे, कौन सी डेट पे इंडिया यूनाइटेड नेशंस का मेंबर बना था? तो इसका आंसर क्या है हमारे पास? इसका आंसर है option number B. Option number B मतलब 30 अक्टूबर 1945। कब? 30 अक्टूबर 1945। 30 अक्टूबर 1945 को इंडिया जो है वो यूनाइटेड नेशंस का, किसका? यूनाइटेड नेशंस का मेंबर बना, शामिल हुआ था। यूनाइटेड नेशंस में जब इंडिया को शामिल किया जा रहा था उस समय पे सोवियत संघ, जिसको यूएसएसआर के नाम से भी जाना जाता है, इन्होंने इन्होंने इंडिया की मेंबरशिप के लिए ऑब्जेक्शन लिया था। उनका रीज़न था कि इंडिया खुद की अभी इंडिपेंडेंट कंट्री नहीं है, वो एक कॉलोनी है ब्रिटेन की, तो इनको मेंबरशिप नहीं दिया जाए। बट इंस्टेंट ऑफ दैट इनको हम हमको आई मीन इंडिया को मेंबरशिप मिली। और कब मिली? 30 अक्टूबर 1945 को। चलिए मूविंग ऑन टू और क्वेश्चन नंबर 50। संयुक्त राष्ट्र महासचिव जिन्हें नोबेल का शांति पुरस्कार मिला, नोबेल का पीस प्राइज संयुक्त राष्ट्र के महासचिव किनको मिला? ऑप्शंस देखते हैं। Option A Franklin D Roosevelt और Kofi Annan, option B John Ellison और Dag Hammarskjold, option C Dag Hammarskjold और Kofi Annan, and option D U Thant और डैग हैमरशोल्ड। तो इनमें से कौन से पेयर को नोबेल प्राइज मिला था पीस का, जो कि संयुक्त राष्ट्र के महासचिव थे? ऑप्शंस हमारे पास आपने देख लिया अभी, ए बी सी डी में से एक ऑप्शन है, एक पेयर को हमको सेलेक्ट करना है। तो इसका सही आंसर क्या है? वो है option number C. Option number C मतलब डैग हैमरशोल्ड और कोफी अन्नान, इन दो इन दोनों के पेयर ने इन दोनों के पेयर ने नोबेल का पीस प्राइज जीता था। ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, संयुक्त राष्ट्र को नोबेल का शांति पुरस्कार कितनी बार मिला? यूनाइटेड नेशंस को नोबेल का पीस प्राइज कितनी बार मिला है? यहाँ पे ऑप्शंस देखिए, ऑप्शंस में बोला हुआ है option A seven times, option B eight times, option C nine times and option D ten times. Nobel का पीस प्राइज सबसे हाईएस्ट ऑनर होता है पूरे वर्ल्ड में पीस के लिए, किसी भी फील्ड में ये छह कैटेगरीज में दिया जाता है। हम मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हमारी टीम इसके वीडियो के ऊपर काम कर रही है और बहुत ही जल्द हम आपके सामने नोबेल का एक बहुत ही डिटेल्ड एनालिसिस और पूरी इंफॉर्मेशन के साथ एक वीडियो लेकर आएंगे, जैसे कि हमारे यूनाइटेड नेशन सीरीज़ का ये वीडियो चल रहा है वैसे ही। तो देखिए ये बहुत हाईएस्ट रैंकिंग प्राइज होती है और इसको किसी को, बहुत सारे लोगों को, मोस्ट ऑफ द लोगों को होता ये है कि ये सिर्फ पूरे लाइफ टाइम में सिर्फ एक बार ही मिलता है। और यूनाइटेड नेशन एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1945 से है एग्जिस्टेंस में, और देखिए इनको इतनी बार मिला है, ऑप्शंस में दिया है, मतलब सेवन टाइम से कम तो हो ही नहीं सकता किसी भी कंडीशन में। तो आप समझिए इनका कितना बड़ा हाथ रहा है पूरे वर्ल्ड के पीस को मेंटेन करके रखने में। इनको अगर सेवन टाइम्स भी मिला है वो ऑप्शन, वो तो हम देखेंगे अभी आंसर क्या है इसका। चलिए पहले आंसर ही देख लेते हैं। इसका आंसर है हमारे पास option number C. Option number C मतलब नाइन टाइम्स, आप समझ रहे हो, नाइन टाइम्स, नाइन टाइम्स कितना बड़ा योगदान है संयुक्त राष्ट्र का, यूनाइटेड नेशंस का, पूरे कंट्री सारी कंट्रीज़ को मिला करके पूरे वर्ल्ड के पीस को मेंटेन रखने के लिए इनको 9 टाइम्स में नोबेल प्राइज़ दिया गया। मतलब ये बहुत बड़ा हाथ है इनका हमारे इस दुनिया का अर्थ के अंदर पीस मेंटेन करके रखने का। मतलब ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हो जाती है और इसीलिए ये आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसीलिए हमने इसको 3 पार्ट में करके आपके लिए इस पूरे बड़े से इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूरी जानकारी, सारी जानकारी हमने 52 questions में समेट के आपको दी है, आपको सामने रखी है, ताकि आप अपने एग्ज़ाम के लिए प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर कर पाओ। ठीक है, तो कितनी बार मिला नोबेल का शांति पुरस्कार? 9 बार। किसको? यूनाइटेड नेशंस को। बहुत बड़ी बात है। आगे बढ़ते हैं हमारे फाइनल क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 क्या है? वीटो का प्रयोग सर्वप्रथम कब और किस देश ने किया? वीटो आप जानते हो वीटो क्या होता है, वीटो किनके पास होता है, बताइए कमेंट सेक्शन में मुझे। आप मुझे श्योर हूँ, मैं श्योर हूँ कि आपको इसके बारे में कुछ ना कुछ तो ज़रूर पता है। प्लीज़ बताइए कमेंट सेक्शन में। अभी हम इस सवाल का जवाब देखते हैं। वीटो का प्रयोग सर्वप्रथम कब और किस देश ने किया? ऑप्शंस हैं हमारे पास। ऑप्शन ए कहता है फोर्थ ऑफ फरवरी 1946, कंट्री कौन सी थी? सोवियत संघ, जिसको यूएसएसआर के नाम से भी जाना जाता था। अब ये नहीं है, डिसॉल्व हो गई है, 1991 में डिसॉल्व हो गई है, अब इसका एग्जिस्टेंस नहीं है। तो ऑप्शन है 4 फरवरी 1946 सोवियत संघ, ऑप्शन बी 4 फरवरी 1946 America, USA, United States of America, और ऑप्शन नंबर सी है 4 फरवरी 1946 चाइना, चीन, एंड ऑप्शन डी है 4 फरवरी 1946 फ्रांस। तो इनमें से वो कौन सी कंट्री है जिन्होंने सबसे पहली बार वीटो का इस्तेमाल किया था और कब किया था? तो डेट और कंट्री ऑप्शंस में हमारे पास दिया हुआ है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मतलब फोर्थ ऑफ फरवरी 1946 को सोवियत संघ ने, यूएसएसआर ने, यूएसएसआर ने, सोवियत संघ ने, सोवियत संघ ने इसका यूज़ किया था। किसका यूज़ किया था? वीटो का। सबसे पहली बार, सबसे पहली बार यूज़ किया था वीटो का किसने? सोवियत संघ ने। कब किया था? 4 फरवरी 1946 को। ठीक है, ये थे हमारे 52 questions. इन questions को आप एक बार पढ़ लोगे, देख लोगे, समझ लोगे, इसके बाद आपको यूनाइटेड नेशंस के बारे में किसी भी तरह की जानकारी, कोई भी जानकारी बिल्कुल भी देखने की ज़रूरत नहीं है। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरी तरीके से यूनाइटेड नेशंस प्रिपेयर हो गया है। इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं देखना है।
ये 52 questions is more than sufficient आपके एग्ज़ाम के ऑलमोस्ट सारे एग्ज़ाम के कवर करने के लिए। उनमें इन्हीं questions में से पॉसिबिलिटी बनेगी, आपको जो सवाल पूछे जाएंगे इन्हीं questions में ही वो सारे सवाल छुपे हुए हैं। तो आप इनको अच्छे से देखिए। अगर आपको ये वीडियोस देखने के बाद अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो की शुरुआत में मैंने आपसे पूछा था थीम United Nations day 2018 का थीम क्या है, तो उसका आंसर है traditions of peace and non violence. क्या है? Tradition of peace and non violence. जी हाँ, ये है थीम यूनाइटेड नेशंस 2018 का। United Nations day 2018 का थीम क्या है? Tradition of peace and non violence. I hope आपको हमारा ये वीडियो पसंद। Thank you for watching. Hope to see you in our next video. Till then take care guys.